गुड मॉर्निंग टेंथ क्लास, सुप्रभातम। टेंथ क्लास हम लोग संस्कृत में व्याकरण विषय पढ़ रहे हैं आजकल। व्याकरण में हम पढ़ रहे थे समय, ठीक है। हमें संस्कृत में समय किस प्रकार से देखना है वो चीज़ मैंने आपको बताई। इसके बाद थोड़ा देख लीजिए कि वाक्य कभी कभी पेपर में ऐसे पूछ लेता है, वाक्य प्रयोग करने के लिए दे देते हैं आपको। जैसे मैंने वाक्य प्रयोग में अब देखिए यहाँ समय का क्या रूप चलते हैं। देखो जैसे वाक्य प्रयोग करते समय वादन शब्द में सप्तमी विभक्ति लग जाती है, ठीक है। जो हम सब वादन शब्द कहते हैं ना, पंचवादने, षटवादने, जो नए नए शब्द लग रहा है वो क्या लग जाती है, सप्तमी विभक्ति लग जाती है। ये ध्यान देना है आपको कि जो वादन शब्द होता है उसमें कौन सी विभक्ति लग जाती है, सप्तमी विभक्ति लग जाती है। अभी तक हम पढ़े थे सपात द्विवादने, सपात नववादने, सपाद एक वादने। तो जो वादने शब्द आ रहा था उसमें कौन सी विभक्ति लग जाती है, ये ध्यान देना है, सप्तमी विभक्ति लग जाती है, ठीक है। जैसे यहाँ पे बालकः प्रातः, सो प्रातः पंचवादने उत्तिष्ठति, ठीक है। बालक प्रातः पाँच बजे उठता है, उत्तिष्ठति उठता है, पंचवादने यहाँ पे क्या लग जाता है, सप्तमी विभक्ति, ठीक है। कौन सी विभक्ति लग जाएगी, सप्तमी विभक्ति लग जाती है, ठीक है। आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसमें इसलिए बताया जा रहा है, कभी-कभी क्या कहते हैं पेपरों में पूछ लेते हैं, एक घड़ी दी जाएगी आपको, उस पे जैसे नौ बज रहा है, ठीक है, और यहाँ पे आपको वाक्य दिया जाएगा और वाक्य में बीच में खाली स्थान दिया जाएगा। समझ रहे हो मेरे बात को, ध्यान से सुनोगे कैसे क्वेश्चन आते हैं समय का। एक घड़ी दी जाएगी, नीचे से एक वाक्य दिया जाएगा, जिस प्रकार ये वाक्य बना है, वहाँ पे आपको लिखा रहेगा रामः प्रातः। यहाँ जैसे घड़ी पे बारह भी बज सकती है, नौ भी बज सकती है, जैसे नौ बज रही है, ठीक है, और यहाँ लिखा जाएगा आपको रामः प्रातः डॉट डॉट विद्यालयं गच्छति। तो आपको यहाँ से देख करके, घड़ी से देख करके नौ बज रही है, बारह बज रही है, दस बज रही है, जितनी भी बज रही है, तो यहाँ खाली स्थान में लिख देना है। जैसे मैंने कहा नौ बज रही, ठीक है, रामः प्रातः ये दिया जाएगा आपको, सिर्फ संख्या छोड़ देंगे, वहाँ बज कितना रहा संख्या छोड़ देंगे, ठीक है। यहाँ हो जाएगा विद्यालयम गच्छति डॉट डॉट, ठीक है। तो आपने सुई देखनी है कि कितना बज रहा है, तो वैसे ही आपने नीचे लिखना है नौ वादने। आए समझ में? इस प्रकार के ही क्वेश्चन आते हैं कभी वाक्य प्रयोग में, समझ रहे हो। घड़ी दी जाएगी, वाक्य आपको पूर्ण रूप से बना मिलेगा, सिर्फ संख्या छोड़ देंगे कि यहाँ की जितना भी बज रहा है आपको यहाँ पे लिख देना।
ठीक है, इसीलिए पहले घड़ी का बनाया, घड़ी का पढ़ा हमने, और अब हम वाक्य को पढ़ेंगे कि किस प्रकार से हमको क्या करना है, वाक्य आते हैं और क्या करना है। कुछ नहीं, वाक्य आपको बने हुए आएँगे, आपको सिर्फ संख्या लिखनी है कि जितने घड़ी में दिख रहे हैं आपको टाइम, उतना टाइम क्या करना है, वाक्य में लिखना है। और कुछ नहीं है, कुछ कठिन नहीं है, आपको संख्या याद होनी चाहिए और जो मैंने आपको बताया घड़ी के द्वारा जब पढ़ाया मैंने कितना कितना बज रहा है वो याद होना चाहिए, और यहाँ वाक्य आपको मिलेगा बना हुआ, सिर्फ रिक्त स्थान में आपको संख्या लिखनी है कि कितना टाइम हो रहा है, कितना वादन हो रहा है। आए समझ में? तो देख लेंगे, जैसे बालकः प्रातः पञ्चवादने उत्तिष्ठति, बालकः सपात पञ्चवादने स्नानं करोति, बालकः सार्धषड्वादने व्यायामं करोति, बालकः पादोन अष्टवादने अल्पाहारं करोति। ठीक है, उन कम हो गया, अधिक के लिए ज़्यादा हो गया। कभी कभी कहते हैं पंचोन पंचवादने, चार पचपन हो रहा है, पंचोन पंचवादने। ठीक है, पाँच बजने को कितने मिनट हैं? पाँच मिनट। ठीक हो गया। जैसे पंचाधिक पंचवादने, पाँच बज कर के पाँच मिनट। ठीक है, पाँच बज कर के कितने हो गए हैं? पाँच मिनट। अब वाक्य पूछ देते हैं, यहाँ पे एक घड़ी दी है आपको, घड़ी दी जाएगी, उस घड़ी में आपको कितना, जैसे नौ बज रहा है या दस बज रहा है, कितने भी बज रहे, ठीक है, नीचे से आपको वाक्य मिलेगा और यहाँ पे सिर्फ रिक्त स्थान मिलेगा, तो घड़ी देख करके आपने लिखना है। ठीक है, संस्कृत में जैसे मैंने कहा रामः प्रातः नौ वादने विद्यालयं गच्छति, राम प्रातः नौ बजे विद्यालय जाता है। तो घड़ी में नौ बज रही है तो यहाँ रिक्त स्थान में कितना आ जाएगा? नौ वादने। वादने में हमेशा ध्यान दोगे कि यहाँ पे कौन सी विभक्ति होगी? सप्तमी विभक्ति होगी। हर वादने में पीछे से कौन सी विभक्ति लगेगी? सप्तमी विभक्ति। ऐ समझ में? जैसे ऐसे ही रिक्त स्थान आपको मिलेंगे, वाक्य वहाँ से मिलेगा, सिर्फ वादन को देख करके वहाँ पे आपको क्या करना है? लिखना है। ठीक है, दूसरा जैसा है स पंचवादने जलपानम करोति, वह पाँच बजे क्या करता है? जलपान करता है। बालकः चतुर्वादने उत्तिष्ठति, बालक चार बजे उठता है। ठीक है, घड़ी के माध्यम से आपने क्या करना है? रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। ठीक है, लता प्रातः सपात पंचवादने स्नानं करोति। ठीक है, ये हैं हमारे वाक्य। इसी प्रकार के वाक्य आएँगे आपको, तो वाक्य आपने क्या करने हैं? रिक्त स्थान में पूर्ति करनी है घड़ी को देख करके, जैसे आपको समझाए। ठीक है, अगला जैसे भूपेशः सायं सपात षट् वादने क्रीडते। सपात षट् वादने सवा छः बजे, ठीक है। सपात कहाँ लगता है? जहाँ पे सवा हो जाता है। जब घड़ी पढ़ाई तो उस टाइम घड़ी के अनुसार आपको संख्या बताई, ठीक है। जैसे लोकयानम सपात चतुर्वादने निर्गच्छति, जो बस है वो सवा चार बजे चली जाती है, निर्गच्छति जाना, ठीक है। रमा रात्रौ सार्ध अष्टवादने दूरदर्शनं पश्यति। रमा साढ़े आठ बजे दूरदर्शन को क्या करती है? देखती है। बालकः प्रातः सार्ध नववादने अल्पाहारं करोति। अगला है बालिका सायं सार्ध सप्तवादने संध्या वंदनं करोति। बालः प्रातः पादोन पंचवादने स्नानं करोति। अब यहाँ पे पादोन आया, इसका मतलब पौने आ गया, ठीक है, पौने पाँच। गावः शाय सायं पादोन षट्वादने अरण्यात् गोष्ठं प्रति आगच्छति। जंगल से घर आ जाते हैं पादोन षट्वादने, ठीक है, पौने छः बजे। तो ऊपर यहाँ संख्या दी है, नीचे मैंने क्या किया है, संस्कृत में लिखा है, ठीक है। वहाँ सिर्फ आपको सिर्फ घड़ी के द्वारा ही लिखना होगा, ये चीज़ कुछ नहीं आएगा। कभी कभी पूछ दिया ऐसे क्वेश्चन, ऊपर संख्या में दे दी, नीचे आपको संस्कृत में क्या करना है, इसका अनुवाद करना है, ठीक है। शब्द आपको मिले हुए होंगे, तो इसको आप वाक्य को, वाक्य प्रयोग को अपनी कॉपी में लिखोगे और इसको देख पढ़ने की क्या करोगे, कोशिश करोगे कि किसको क्या कहते हैं, ठीक हो गया।